अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जैसा कि आप जानते हैं कि ऑटोमोटिव के हमने चार यूनिट्स कंप्लीट किए हैं। पहला यूनिट था उसमें history and the evolution of automobile, दूसरा था various types of an various types of an automobile, तीसरा था major components of an automobile और चौथा था सेफ्टी, रोड सेफ्टी। वो चार हमने कंप्लीट किए हैं। इसके अलावा हमने कम्युनिकेशन में कम्युनिकेशन स्किल्स कंप्लीट किया है, फर्स्ट चैप्टर। आज हम चैप्टर फाइव पढ़ेंगे, Unit 5 पढ़ेंगे ऑटोमोटिव का, Automobile and environment. मैं आपको बता देता हूँ कि Automobile और environment के बीच में एक रिलेशन है, वो रिलेशन कैसी होनी चाहिए देख लीजिए। आपने देखा होगा डे बाय डे पोल्यूशन जो है वो इंक्रीज होता जा रहा है because of human activities. तो उसमें हम ये कह सकते हैं कि उसमें हर किसी का रोल है। बेसिकली ह्यूमंस ही पोल्यूशन क्रिएट करते हैं, वेस्टेज, पोल्यूशन कोई भी हो, चाहे एयर पोल्यूशन हो, वाटर पोल्यूशन हो, कोई भी पोल्यूशन हो, जैसा भी पोल्यूशन हो, pollution is threat to environment, बस आप याद रख लीजिए। तो इस सिलसिले में Automobile कैसा होना, Automobile कैसा होना चाहिए, इसको ऐसे डिज़ाइन किया जाता है ताकि एक स्टैंडर्ड बनाया जाता है। पहले एक स्टैंडर्ड बनाया जाता है कि Automobile जो है, ये व्हीकल जो है, ये कितना एमिशन करना चाहिए, इसके मतलब जो एग्जॉस्ट सिस्टम से इसके गैसेस निकलते हैं वो हार्मफुल होते हैं environment के लिए। तो उसके लिए इन्होंने एक स्टैंडर्ड बनाया है कि एक लिमिट बनाई है कि इतना निकलना चाहिए, कार्बन मोनोऑक्साइड अगर है, बाकी जो भी कंटेंट निकलता है, सल्फर चाहे कुछ भी हो, वो कितना निकलना चाहिए, उसके लिए उन्होंने एक लिमिट रखी है और एक स्टैंडर्ड बनाया है। जैसे कि आपने देखा होगा आजकल जो लेटेस्ट वर्जन है बाहर, आपने देखा होगा ये बी एस वन फोर या B S five, B S six, ये आपने नोटिस किया होगा गाड़ियों में ज़्यादातर बोला जाता है कि ये गाड़ी Bharat B S means Bharat stage four, Bharat stage five, Bharat stage six, ऐसे ही है Euro one, Euro two, Euro three, Euro four. तो इंडिया का किस हिसाब से जाता है, Bharat stage one, Bharat stage two, ऐसे ही। तो यहाँ पे आपको ज़्यादातर गाड़ियाँ मिलेंगी भारत स्टेज फोर और भारत स्टेज फाइव, आजकल चल रहा है सिक्स।
ये क्या है एक्चुअल में, क्या है ये? एक स्टैंडर्ड बनाया है उन्होंने कि पोल्यूशन कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, एक ऑटोमोटिव कितना एमिशन दे, उसके जो एग्जॉस्ट कंटेंट्स हैं वो हार्मफुल होते हैं environment के लिए, तो हम वो कैसे रेगुलेट करें। तो उसी हिसाब से जो ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो वैसे ही गाड़ी को मैन्युफैक्चर करते हैं ताकि जो उसका एमिशन है वो लिमिट में रहे, कंट्रोल में रहे। फिर जाके आप देख सकते हैं कि हम गाड़ी में एक सर्टिफिकेट बनाते हैं, पोल्यूशन सर्टिफिकेट जिसको हम बोलते हैं। इसके लिए एक बोर्ड बोर्ड है पीयूसी, पोल्यूशन अंडर कंट्रोल। ये ये एक पोल्यूशन अंडर कंट्रोल, इसका ये मतलब है कि आपकी गाड़ी बिल्कुल जो स्टैंडर्ड बनाया रख बनाया गया है उसके हिसाब से होनी चाहिए, उसके अंडर होनी चाहिए, जो उसमें क्राइटेरिया दिया है उन्होंने उसके अंडर होना चाहिए, मतलब उतने ही उसके इमिशंस होने चाहिए, जो एग्जॉस्ट इमिशंस वहाँ से होते हैं उतना ही होना चाहिए, है ना। एक स्टैंडर्ड बनाया रखा, उसी हिसाब से फिर गाड़ी एमिशन देनी चाहिए। तो आप याद रख लीजिए कि गाड़ी जितना पोल्यूशन कम करती है उतना ही आपका environment हम कह सकते हैं लेस पोल्यूटेड है। तो इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे एयर पोल्यूशन।